हेलो फ्रेंड्स, आज हम बता रहे हैं आपको शीशम के गेट पर पॉलिश करना। तो आज का वीडियो आप पूरा देखिएगा और बने रहिएगा हमारे साथ। और ये शीशम का गेट है, इस पर हम रेत माल लगा रहे हैं, जो पेपर वाला है, सैंडिंग करके आपको दिखा रहे हैं। और पूरा वीडियो आज देखना है, आप पूरी जानकारी लीजिएगा। और आज हमारे चैनल पे आप पहली बार आए हुए हैं तो चैनल को आप subscribe ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक करना ना भूलें, क्योंकि बहुत ही मेहनत से वीडियो बनाया है। और बेल आइकन की घंटी को भी ज़रूर दबाएँ, ताकि जब भी जो भी न्यू डिज़ाइन या painting से रिलेटेड और पॉलिश से रिलेटेड या टेक्सचर से छत की डिज़ाइन, सीलिंग की डिज़ाइन, कोई भी जानकारी लाएंगे तो उसका सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। तो इसीलिए आप subscribe कर लीजिएगा। और हमने इस गेट पर रेतमाल लगा के मरम्मत करके कंप्लीट करके उस पर और साफ़ कर रहे हैं ब्रुश से इसकी धूल को। और लीजिएगा, ये हमारा पहला स्टेप हो गया है। अब चलते हैं सीलर की ओर। ये है सीलर, ये बेम्बले कंपनी का सीलर है और बेस्ट क्वालिटी का है। ये natural police है, तो इसमें मैं बेम्बले कंपनी का ही सीलर यूज करता हूँ natural police में। और सीलर को अच्छी तरीके से डिब्बे को खोल करके अच्छी तरीके से मिलाते हैं सबसे पहले, क्योंकि जब तक अच्छी तरीके से मिलेगा नहीं तो गेट में उतना अच्छा ग्लो नहीं आएगा और ना ही उसकी फिनिशिंग अच्छी दिखेगी। और ये है थिनर, और हम इसमें थिनर मिलाते हैं सीलर में, क्योंकि थिनर नहीं मिलाएंगे तो ये चलेगा नहीं ठीक से। और अगर मशीन से करेंगे तो और भी बेहतर होता है, और मेरे पास मशीन अवेलेबल नहीं है तो आज मैं आपको ब्रश की मदद से सीलर करके दिखा रहा हूँ। और कॉटन के कपड़े से भी हम कर सकते हैं, और अपने अपने करने का तरीका अलग-अलग होता है। तो मैं ब्रश से सीलर करके दिखा रहा हूँ। तो बस इसमें थोड़ा ये होता है कि स्पीड से करना पड़ता है ताकि सूख ना सके सीलर। सूखता तो है ही ये जल्दी, क्योंकि इसमें थिनर मिला होता है, और जल्दी उस पर जहाँ पे कर लिया जाए तो उस पर दोबारा ब्रश नहीं चलाना है, क्योंकि इसमें सफ़ेदी पकड़ने का भी डर रहता है। और अगर आप पहली बार कर करेंगे पॉलिश तो कपड़े से ही करें, क्योंकि जो कई बार पॉलिश कर देते करते रहते हैं उन्हें आइडिया होता है। मैं कई बार कर चुका हूँ पॉलिश को, तो मुझे पता है ब्रश चलाने का। तो देखिएगा, सीलर मैंने गेट पे लगा दिया है, पूरे गेट पर, तो आप देख रहे हैं। अब इसके बाद दूसरा स्टेप है हमारा। और सीलर लगाने के बाद मैंने उस पर फिर से घिसाई किया हुआ था, और घिसाई करने के बाद कपड़े से पोंछ दिया था गेट को, और सीलर को तीन चार कोट लगाया हुआ है।
जिससे कि गेट की अच्छी भराई हो चुकी है। और ये है वुड फैन, मुझे लेकर मिला नहीं है, अगर लेकर इसके ऊपर करते हैं तो लेकर बहुत ही अच्छा होता है, और लेकर नहीं है तो वुड फैन भी यूज कर सकते हैं। ये टच वुड वुड फैन है, इसमें हम मिलाएंगे तारपीन का तेल भी मिला सकते हैं, और अगर तारपीन का तेल नहीं है तो मिट्टी का तेल भी, केरोसिन भी मिला सकते हैं। और ट्यूब वुड फैन है। और हम अब गेट पर, शीशम के गेट पर इसको अप्लाई करेंगे तो इससे क्या है कि हमारे गेट पर चमक आएगी, जिससे हमारा गेट चमकने लगेगा। और जो हमने सीला लगाया हुआ था उससे हमारे गेट की भराई हुई थी, जैसे गेट की में जो रफें होती हैं तो उससे भर जाती हैं। जैसे कि समझाने के लिए मैं बता दूं कि बाल पुट्टी दीवार में लगाते हैं तो गेट में उसी प्रकार से सीला लगाते हैं, थोड़ा चिकनाहट के लिए। और अगर आप न्यू पेंटर हैं और ऐसे ही ये पेंट से रिलेटेड जानकारी चाहते हैं तो हमारे साथ बने रहें और हमारे सारे वीडियो देखें। और आज का वीडियो अगर हमारा अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। फ्रेंड्स, मैंने सिंपल से तरीके से आपको शीशम के गेट पर पॉलिश करके दिखा दिया है, तो कमेंट करके आप बताइएगा आपको कैसा लगा। और आज का वीडियो फुल देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।